बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel flame and fry. आज मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ carrot tea cake. ये बहुत हेल्दी रेसिपी है, बहुत मज़े की, बहुत सिंपल और बहुत इजी। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको ये बहुत पसंद आएगा। Carrot tea cake कैसे बनता है और इसको बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, आइए देखते हैं। Carrot tea cake बनाने के लिए सबसे पहले हम कैरेट्स लेंगे। यहाँ पर मैंने 2 गाजरें ली थी, इनको पील किया था, अच्छी तरह धोया था। आप इनको ग्रेट कर लेंगे। अब ये गाजरें ग्रेट हो चुकी हैं। अब हम ब्लेंडर जार में डालेंगे 3 अदद अंडे और इसके अंदर डालेंगे हाफ कप cooking ऑयल। आप इसकी जगह बटर भी ले सकते हैं। और यहाँ पर मैंने 1 कप पाउडर शुगर ऐड की थी। और पाउडर शुगर बनाना बहुत आसान है, आप इसको घर में आराम से बना सकते हैं। सिंपल शुगर लें, उसको ग्राइंड करें, उसको छान के ऐड करें। और इसके अंदर मैंने ऐड की थी 1 कप ग्रेट की हुई कैरेट्स। और इसको हम अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे। और ये देखें, ये बहुत अच्छा सा मिक्सचर रेडी हो गया इसका ना। देखिए कितना स्मूथ है। इसके अंदर अंडे डाले हैं, गाजरें डाली हैं और चीनी डाली है और अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे 1 कप मैदा और उसके अंदर ऐड करेंगे 1 कप ग्रेट की हुई कैरेट्स, यानी कि कद्दूकस की हुई गाजरें। और इसके अंदर 2 टीस्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसका बहुत अच्छा लाइट पिंक कलर आया है गाजरों की वजह से। और ये है कि इसके अंदर कोई फूड कलर हम ऐड नहीं करेंगे। अब ये देखें, बिल्कुल स्मूथ बैटर जो है वो रेडी है। अब यहाँ पर हम जो है ना वो एक सांचा लेंगे और उसके अंदर जो है मैंने बटर पेपर लगा लिया था, उसको ऑयल से जो है वो ग्रीस कर लिया था और उसके अंदर सारा मिक्सचर जो है वो डाल देंगे। और अब हम करेंगे इसको बेक।
यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली थी और उसके अंदर जो है ना वो ये छोटा सा पॉट रखा था और अब इसके ऊपर जो है वो हम ये केक का जो सांचा है उसको रख देंगे और ऊपर से जो है वो ढक्कन लगा देंगे। मैंने इस कढ़ाई को तकरीबन 15 मिनट पहले गर्म किया था। अब मैं यहाँ पर इसको लो फ्लेम पे जो है वो केक को कुक करूँगी तकरीबन 35 से 40 मिनट के लिए। और अब ये देखें ये केक जो है वो बिल्कुल रेडी है, ठीक है। और इसको टूथपिक की मदद से मैंने चेक कर लिया था, ये बिल्कुल अच्छा बना था, अंदर तक जो है वो कुक हो गया था। और अब हम जो है ना इसकी कटिंग करेंगे। सबसे पहले मैंने इसको कटिंग बोर्ड पे रखा था और इसके ऊपर से जो है ये बटर पेपर जो लगाया था वो उतार लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है केक के ऊपर, कितना ये स्पॉन्जी केक बना है, बहुत सॉफ्ट है ये देखें। और अब हम जो है वो नाइफ़ की मदद से बहुत आराम से इसके पीसेस काट लेंगे। ये देखिए कितना स्पॉन्जी है और इसके अंदर कैरेट्स कितनी अच्छी लग रही हैं और कितना अच्छा कलर आया है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, आप शाम की चाय के साथ इंजॉय करें इस केक को। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कर दें, शेयर कर दें, मेरे चैनल flame and fry को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।